साथियों, ये बहुत चर्चा में नहीं आया, लेकिन भारत ने अपने vaccination अभियान में tourism sector से जुड़े राज्यों को बहुत प्राथमिकता दी है। प्रारंभ में हमने कहा नहीं, क्योंकि इस पर भी राजनीति होने वाली होने लग जाती है, लेकिन ये बहुत जरूरी था कि हमारे टूरिज्म टूरिज्म डेस्टिनेशन जल्द से जल्द खुले। अब उत्तराखंड में भी चार धाम यात्रा संभव हो पाएगी। और इन सब प्रयासों के बीच Goa का 100% होना, 100% होना बहुत खास हो जाता है। tourism sector को रिवाइव करने में Goa की भूमिका बहुत अहम है। आप सोचिए, होटल इंडस्ट्री के लोग हो, टैक्सी ड्राइवर हो, फेरी वाले हो, दुकानदार हो, जब सभी को वैक्सीन लगी होगी तो टूरिस्ट भी सुरक्षा की एक भावना लेकर यहां आएगा। अब Goa दुनिया के उन बहुत गिने चुने इंटरनेशनल टूरिस्ट डेस्टिनेशन में शामिल हो चुका है, जहां लोगों को वैक्सीन का सुरक्षा कवच मिला हुआ है। साथियों, आने वाले टूरिज्म सीजन में यहां पहले की ही तरह टूरिस्ट एक्टिविटीज हो, देश के, दुनिया के टूरिस्ट यहां आनंद ले सके, ये हम सभी की कामना है। ये तभी संभव है जब हम कोरोना से जुड़ी सावधानियों पर भी उतना ही ध्यान देंगे जितना टीकाकरण पर दे रहे हैं। संक्रमण कम हुआ है, लेकिन अभी भी इस वायरस को हमें हल्के में नहीं लेना है। सेफ्टी और हाइजीन पर यहां जितना फोकस होगा, पर्यटक उतनी ही ज्यादा संख्या में यहां आएंगे।